नमस्कार दोस्तों, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं jays the news. Maharashtra के सीएम uddhav thackeray के मंत्री anil deshmukh को एक्सपोज करने वाले parambir singh की मुसीबतें अब वन बाय वन करके बढ़ती ही जा रही है। जैसा कि आप सबको पता है कि anil deshmukh को जिस टाइम parambir singh ने एक्सपोज किया था, मतलब एक लेटर लिख के पूरी तरह से parambir singh का खुलासा किया था कि किस तरह से वो वसूली को अंजाम दे रहे हैं महाराष्ट्र गवर्नमेंट में रहते हुए, जिसके बाद जो parambir singh है वो मा-, मुंबई से पूरी तरह से अभी गायब हैं, यानी कि उन्होंने छुट्टी ले ली है और इस टाइम वो चंडीगढ़ पंजाब में हैं। लेकिन सबसे बड़ी बात कि अभी जो है वन बाय वन करके उनकी मुसीबतें लगातार बढ़ती जा रही है, क्योंकि उनके खिलाफ नए नए डेली केस पब्लिक के सामने आ रहे हैं। अभी अभी एक और बड़ी अपडेट आ रही है जिसमें बताया जा रहा है कि ठाणे के कोपारी पुलिस स्टेशन में कल एक और एक और एफआईआर दर्ज की गई है और ये जो एफआईआर दर्ज की गई है ये शरद अग्रवाल ने दर्ज करवाई है, जिसमें बताया जा रहा है कि 2 करोड़ रुपए की वसूली मांगी गई थी, वो भी parambir singh की तरफ से। parambir singh ने सीधे सीधे दो सौ क-, दो करोड़ रुपए की वसूली करने को लिए बोला था, घूस मांगा था, लेकिन जब उस चीज़ को 2 करोड़ रुपए जब उन्होंने नहीं दिया तो उनके ऊपर ज़बरदस्ती प्रेशर बनाया गया कि उनकी जो ज़मीन है वो जो है ट्रांसफ़र कर दी जाए, मतलब कि इनके नाम पे या जिसके नाम पे भी ये करवाना चाहते थे उनके नाम पे ज़मीन को जो है ट्रांसफ़र करने की बात की जा रही है। इसमें सीधा-सीधा शरद अग्रवाल ने एक एफआईआर दर्ज की है और साथ में ही कई बड़े-बड़े आरोप जो है वो parambir singh के ऊपर लगाया है। सबसे बड़ी बात कि ये सारे के सारे आरोप और सारे के सारे एफआईआर उस टाइम पब्लिक के सामने आ रहे हैं जब parambir singh ने anil deshmukh को पूरी तरह से एक्सपोज किया। उससे पहले कोई भी एफआईआर जो है parambir singh के खिलाफ दर्ज नहीं कराई गई थी, लेकिन पिछले काफ़ी टाइम से लगातार parambir singh के खिलाफ 5 से 6 केस जो हैं मुंबई में दर्ज करवाए जा चुके हैं, जो कि काफ़ी ज़्यादा शॉकिंग है कि आखिरकार ये क्या बदले की भावना है, क्योंकि अब काफ़ी लोग ये भी सवाल उठा रहे हैं कि जो anil deshmukh को एक्सपोज किया गया है, मतलब कि anil deshmukh को अपनी कुर्सी गंवानी पड़ी है जिसकी वजह से, इसीलिए ये सारा का सारा गेम चल रहा है और जानबूझ के parambir singh के खिलाफ ये सारे के सारे केस लाए जा रहे हैं। अब वो आने वाले टाइम पे ही पता चलेगा कि parambir singh इन केस में इन्वॉल्व थे या नहीं थे, लेकिन लगातार parambir singh के ऊपर आरोप लग रहे हैं और नए-नए केस जो है पब्लिक के सामने आ रहे हैं। आपको बता दूं कि ये 26 जुलाई यानी कि कल जो है ये एफआईआर जो है दर्ज कराया गया ठाणे के एक पुलिस स्टेशन में, जो, जो कि शरद अग्रवाल, जिनका नाम है शरद अग्रवाल, अग्रवाल जो कि एक व्यापारी हैं, इनके द्वारा ये एफआईआर दर्ज करवाया गया है। आपका क्या ओपिनियन है? आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।